हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने IQ7 Android मुवाइल फोन में आप जो है maximum number of connection इस सेटिंग को आपना use कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये maximum number of connection सेटिंग काम कैसे करती है आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने व पेज में आपको option मिलेगा hot spot and theater ring इसे आपको select करना है अब इसके अगले पेज में आपको option मिलेगा wifi hot spot का इसे आपको select करना है अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की side यह आना है और यहां पर आपको option मिलेगा maximum number का इसे आपको select करना है ठीक है अब maximum number of connection का page open हो जाए के hotspot को on करते हैं तो कोई भी 10 लोग जो है आपके mobile phone के hotspot से अपने device को connect कर लेंगे, यानि कि 10 mobile आपके hotspot से connect हो सकते हैं ठीक है, इसी طریके से अगर आप याप यह number अगर आप change कर लेते हैं, जैसे कि मालें जी एक number हमने select कर लिया, एक number 근데 कर लिया ठीक है एक number यहाँ पर select करने से क्या होगा कि आपका hot spot जब on होगा तो कोई भी person जो अच्छा आपका friend है या कोई भी person है वो सिर्फ एक mobile ही आपके hot spot से connect कर पाएगा अगर मान लिजिए आपके किसी दूसरे friend के पास आपके mobile phone के hot spot का password है भी तो भी वो connect नहीं कर आप इस setting को यूज़ करके देख लिजिए अब मैं आपको इस setting को ढूंड़ने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको करना है mobile phone का setting page open करना है setting page में आपको सबसे ओपर यह search icon पे select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है maximum number of connection ठीक है setting का name जो है shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में